Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे कि सुई टूट जाए तो क्या होगा। हमारे व्यूअर है, उनकी डिमांड थी कि भाई कई बार इंजेक्शन लगाते वक्त सुई टूट जाती है तो क्या हो सकता है। तो देखो भाई उसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए, इसको समझेंगे तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। दोस्तों ऐसा तो बहुत कम होता है कि भाई सुई टूट जाए, इंजेक्शन लगाया आपने इंट्रामस्कुलर और सुई टूट गई। देखो आईवी में तो टूटेगी नहीं, क्योंकि आईवी में इतना ज़्यादा उसमें दिक्कत आती नहीं है, क्योंकि नस में डालना और नस से फटाक से निकल जाती है। लेकिन मांस में जब लगाते हैं तो थोड़ा सा क्या हार्डनेस होती है, तो कई बार सुई टूट जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? देखो कई बार जो फार्मास्यूटिकल, जो सर्जिकल मैन्युफैक्चरर कंपनियां होती हैं, उनकी गलती की वजह से कई बार ये डिफेक्टेड पीस आ जाते हैं। सिरिंज जो होती है उसका जो निडल वाला एरिया होता है वो कई बार डिफेक्टेड आ जाता है, ठीक है। तो हल्का सा बेंड होता है या कहीं उसमें जो मॉलिक्यूल्स में है वीक मॉलिक्यूल्स होते हैं, या जो भी मान लो आप कह सकते हैं कि भाई वो वहाँ पे कमजोरी है उसमें, और जैसे ही सुई लगाई वहाँ से वो टूट जाती है और वो अंदर रह जाती है मरीज के पास। तो इस कंडीशन से बचने के लिए पहला तो काम ये है कि भाई आप कभी भी ऐसा देखो सुई को छूना नहीं है, हालांकि देख लो कि भाई थोड़ी बहुत बेंड तो नहीं हो रही, टेढ़ी तो नहीं हो रही। अगर जरा भी टेढ़ी है तो उसको यूज़ ही मत करो, ठीक है। नहीं तो आदमी क्या क्या मेंटेलिटी है कि पन्नी में है, बिल्कुल पैक है, तो वो स्ट्राइल है, बिल्कुल बहुत अच्छी है, ठीक है, तो उसको फटाक से फाड़ के लगा देते हैं। देखना चाहिए, एक बार थोड़ा नज़र मार लेना चाहिए, ठीक है। कई बार डिफेक्ट हो जाता है, इंसान से ही गलती होती है, वो गलती हो जाती है। तो कई बार अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा? देखो भाई सुई टूट के उसका जरा सा बोलना चाहिए कि जरा सा टुकड़ा रह सकता है अंदर, या आधी सुई तक टूट के रह जाती है। तो उस कंडीशन में दो परिस्थिति बनती है। पहली चीज़ तो ये है कि भाई वो सुई जब रहेगी तो वो हिलेगी अंदर, तो पूरे अंदरूनी जो भी टिश्यू है, इंटरनल टिश्यू, उसको पूरा इंजर करती जाएगी, क्योंकि सुई सुई होती है बहुत शार्प, बहुत ज़्यादा नुकीली होती है, तो वो अंदर मांस में फिट हो गई तो वो इधर उधर सरक के सब जगह पहुंचेगी, और वो मतलब कि ऐसा पहुंचेगी नहीं, पर बोल सकते हैं कि आदमी जब हिलेगा डुलेगा तो उठ के बैठ जाए, बैठ के उठ रहा है, तो इस कंडीशन में क्या सुई अंदर पूरे टिश्यूज़ को इंजर्ड कर सकती है और वो दिक्कत बढ़ जाएगी। तो पहली टिप तो ये है कि भाई पेशेंट को लेटा रहने दो जैसा वो लेटा है, उसको हिलने ही मत दो, ताकि वो सुई की अपनी एक पोजीशन बनी रहे। दूसरी क्या है कंडीशन कि भाई सुई टूटने के बाद थोड़ी सी दिख सकती है, तो उस कंडीशन में तो आप क्या है उसको क्लिप से या किसी भी इंस्ट्रूमेंट से उसको आप खींच सकते हो। दिख रही है, सपोज वो दिख रही है, थोड़ी बहुत भी दिख रही है, तो अगर नहीं दिखती तो फिर क्या करेंगे? तीसरा कंडीशन ये है कि भाई उसका एक एक्सरे कराया जाएगा। सपोज दिख तो नहीं रही है, एक्सरे कराया जाएगा। सी आर्म बोलते हैं जिसे, सी आर्म एक एक्सरे मशीन होती है जिसमें क्या होता है सी जैसी दिखती है वो थोड़ी सी। तो इसमें ये मशीन की खास बात ये होती है कि भाई बॉडी के किसी भी जगह का एक्सरा कर सकती है वो, ठीक है, एक्सरे ले सकती है वो।
तो उससे पता चल जाता है एग्जैक्टली कि भाई सुई जो है, निडल का जो टुकड़ा है वो किस जगह पे है एग्जैक्टली। तो उसकी हल्की सी मामूली सी माइनर सर्जरी करके उसको निकाला जा सकता है। बस यही इसका ट्रीटमेंट है कि सर्जरी तो करना ही पड़ेगी ना, अदरवाइज आदमी मेटल लेकर थोड़ी ना चौबीस घंटे घूम सकता, तो वो पैसा भी इरिटेट करेगा, ठीक है। तो हमेशा याद रखो कि सुई को कब हमेशा निडल को देख लो एक बार, टेढ़ी तो नहीं है, थोड़ी बहुत भी बेंड ना हो, क्योंकि डिफेक्ट आ जाता है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में हमेशा सुई को देख के लगा और उसका एक ही इलाज है सर्जरी। थोड़ा बहुत दिख रहा है तो उसको आप निकाल सकते हो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट की सहायता से। तो यही होता है इसका ट्रीटमेंट। दोस्तों आप देख रहे थे Gyanear, मैं हूं शिवम। वीडियो कैसा लगा लाइक करें और नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे वीडियो और देखने के लिए। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।